मुंबई के साकी नाका में दरंदगी केस में एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें एक आदमी गाड़ी से निकलता हुआ दिखाई दे रहा है आरोप है कि इस आदमी ने महिला से मारपीट भी की है पुलिस के मुताबिक हैवानियत की घटना गुरुवार और शुकुरुवार राज साड़े तीन बजे की है हाला कि पेड़ित महिला ने अस्पिताल में दम तोड़ दिया है महराश्य सरकार में मंत्री नवाब मलिक ने भी घटना पर दुख जुताया और दोशियों को कड़ी से कड़ी सजा देने की बात कही है सरकार फास्ट ट्रेक पर ये मामला ले जाए ये भी प्रियास रहेगा ताके सजा मिलने के बाद लोगों को डर पैदा हो कि निश्चित रुप से इस दिसा में सरकार कदम उठाएगी